आज बात करेंगे कोरोना को लेकर जो देश में माहौल है। मैं पहले बोल दे रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से देखिएगा। आपके परिवार की जान आपके हाथ में है, क्योंकि सरकार हाथ खड़ा कर ली है, राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, आपको अपने हाल पर छोड़ दी है। सरकार के लिए हम लोग बस क्या है भाई, तो एक नंबर है, एक नंबर है। आप अगर 130 करोड़ में अगर 10 लाख लोग मर भी जाएंगे ना, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सच्चाई बता रहा हूं। फिर पॉलिटिक्स सारा जिंदगी करते रहना, जिस दिन घर में बॉडी आने लगेगा ना, एक बात समझना, आपको खराब लग सकता है मेरी बात, जब देश में 500 केस था तो डर का माहौल ऐसा था कि बहुत टेंशन है देश में, कुछ घर से बाहर नहीं निकलना है, घर में रहना है, उस समय लोग डरे हुए थे। लेकिन आज के डेट में दस हजार डेली केस आ रहा है, लेकिन किसी को कुछ डर ही नहीं है। ऐसा क्यों हो गया भैया, डर अंदर से क्यों निकल गया? एक इंसान के वजह से, जिसको बोलते हैं मीडिया। आप मानो या ना मानो, ऊपर से ऑर्डर है कि अब मीडिया में कुछ नहीं दिखाना है, डर का माहौल नहीं बनाना है। अगर लोग घर से बाहर नहीं निकलेंगे तो काम नहीं होगा, काम नहीं होगा, पैसा नहीं आएगा, इकोनॉमी गिरेगा। तो सरकार के लिए हम लोग बस एक नंबर है, इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको लग रहा है कि हम कांग्रेस पार्टी के हैं तो हमको कांग्रेस पार्टी सपोर्ट करेगी, हम बीजेपी का सपोर्टर है तो बीजेपी सपोर्ट करेगी, कोई नहीं करेगा। आप बस एक नंबर है सरकार के लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपकी जो जान की कीमत है ना, वो आपके हाथ में है, आपके परिवार की सुरक्षा आपके हाथ में है। करना क्या है थोड़ा बताऊंगा वीडियो में डिटेल में, सारा खेल किस चीज का है। पहले एक ध्यान रखना कि जो भी लोग अगर घर के बाहर जाते हैं, आपके घर के कोई भी परिवार अगर घर से बाहर जाता है, जब घर में अंदर आता है ना, तो वो अपने दिमाग में ये बैठा ले कि मैं कोरोना को घर के अंदर लेकर आ रहा हूं। तो घर में एंटर करते किसी भी बच्चे बुजुर्ग के पास नहीं जाना, पहले कपड़े को खोलकर नहाना है अच्छे से, उसी के बाद सबके पास जाना है। वरना आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं, डर का माहौल है ही नहीं। क्या करते हैं, घर में आए, शर्ट खोले, टांग दिए, पैंट को टांग दिए, सबको छू दिए, टीवी रिमोट सब देख लिए, उसके बाद मन में है कि नहीं नहाना भी है बाहर से। अरे ये तो वही बात हो गई, पानी में रंग मिला दिए, रंग मिलाने के बाद बोल रहे हैं कि पानी और रंग को अलग करना है, यानी बीमारी घर में फैला दिए, उसके बाद आप क्या नाटक कर रहे हैं। तो ये आप कम से कम फॉलो करिएगा, आपकी जान की कीमत आपके हाथ में है। और एक बात, बहुत लोग बोल रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में सब सही है, उत्तर प्रदेश में केस कम है, यहां पर केस कम है। सच्चाई मीडिया आपको नहीं दिखा रहा है।
हर एक राज्य में हर एक हॉस्पिटल का कंडीशन बद से बदतर है, बेड नहीं मिल रहा है। बस आपको यह बताया जा रहा है क्वारंटाइन सेंटर बन गया, हॉस्पिटल बेड लगा दिए। इस बीमारी में सांस की सबसे ज्यादा रोल है, सांस फूलने लगता है, ऑक्सीजन का है हर एक, हर एक बेड के बगल में बेड नहीं है। सच्चाई बता रहा हूं, हर एक कंडीशन में मानो या ना मानो, सारा जिंदगी कांग्रेस बीजेपी करते रह जाओगे, सरकार हाथ खड़ा कर दी है भाई, ठीक है। बहुत जिसके ऊपर बीत रहा है ना, बेड नहीं मिल रहा है हॉस्पिटल में, परिवार पागल, फिर बच्चा भी रो रहा है, परिवार भी रो रहा है। और सच्चाई बता दे रहा हूं, आप जितने भी बड़े लोग हैं, जितना भी पैसा रखे हैं ना, कोई काम नहीं आने वाला है। कल ही बीजेपी के एक लीडर कल फेसबुक पे पोस्ट की थी, मैं नाम नहीं लूंगा, बोल रही थी मेरे पति और मेरे दोनों को कोरोना पॉजिटिव था, हॉस्पिटल में गए, बेड नहीं मिल रहा है। जब मैंने सोर्स लगाया, दो तीन जगह बात किया, तो दो तीन हॉस्पिटल छोड़कर तीसरे जगह मुझे बेड मिला। अब सोच लो, पावरफुल लोगों को अगर बेड नहीं मिल पा रहा है तो आम जनता का क्या हालत होगा। तो ये चीज आपको समझना है भाई, मैं क्या बोल रहा हूं ढंग से समझना। सारा खेल टेस्टिंग का है, हर एक राज्य बद से बदतर कंडीशन है। जब इंडिया में केस, एक कैलकुलेशन आप सभी समझना, जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं चीज को समझना। कल जब इंडिया में स्टार्टिंग स्टेज में 200 केस था तो सभी बोल रहे थे इंडिया कुछ, कुछ नहीं हुआ, सब अच्छा है, सब संभाल लिए सब कोई। अरे टेस्टिंग का खेला है, आप ये क्यों नहीं समझ रहे हैं? सारा जो खेल है ना वो टेस्टिंग का है। अगर स्टार्टिंग से देखा जाए, टेस्ट जितना बढ़ रहा है केस उतना बढ़ रहा है। पांच परसेंट तो कम से कम केस बढ़ रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए, अगर एक लाख टेस्ट हुआ ना, अगर एक लाख टेस्ट हुआ तो पांच परसेंट पॉजिटिव तो निकल ही रहा है, छह से सात परसेंट, पांच हजार भी मान लो। जितना टेस्टिंग बढ़ रहा है केस उतना बढ़ रहा है, ठीक है। अगर आज, आज की रात, अगर आज का आज 130 करोड़ टेस्टिंग भारत का हो जाए ना, जितना भी आबादी है, पांच परसेंट समझते हैं, तेरह पांच पैंसठ, साढ़े छह करोड़ लोग संक्रमित है। तो बाहर जाने से पहले सोचिएगा, बहुत जरूरी काम हो तभी निकलना आप सभी, वरना आपके बारे में कोई नहीं सोच रहा है, आप किसी भी पार्टी के हो, समझ रहे हैं। मीडिया भी ऐसा माहौल बना दी है कि आपको घर से बाहर निकलना है। अगर आप कितने भी बड़े लोग क्यों ना हो, कितने भी बड़े लोग क्यों ना हो, कितना भी गांव में शहर में आपका नाम क्यों ना हो, अगर एक बार कोरोना पॉजिटिव हो गए ना, एक बार, उसके बाद आप ठीक होकर घर भी आ गए ना, गांव के शहर के अगल बगल वाले लोग बोलेंगे अरे उसके पास मत जाना, घृणा करेंगे लोग, आपके बाल बच्चा बीबी आपके परिवार के हर एक सदस्य घृणा करेंगे लोग, जाने से डरेंगे।
तो चीज को समझिए, जो जो आज आपका दोस्त है ना, अरे भाई कल उस वही बोलेगा, फोन नहीं उठाएगा। सच्चाई बता रहा हूं, ये ऐसा खतरनाक बीमारी है, डरा नहीं रहे, सच्चाई बता रहे हैं जो मीडिया आपको नहीं बता रहा है। बहुत जरूरी हो तभी घर से बाहर निकलना। सरकार हाथ खड़ा कर दी है, हर एक राज्य आपस में लड़ रहा है, केंद्र सरकार तमाशा देख रही है। केंद्र सरकार का बहुत सारा रोल है, गृह मंत्री का, नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं, लेकिन सब तमाशा देख रहे हैं। आपने अगर किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर कर एक जेन्युइन पर्सन के तौर पर समझिए, दारू का दुकान, लीकर का दुकान खोल दिया गया बिना कुछ मैनेजमेंट का। क्या हुआ? दारू का दुकान खोलने के बाद केस डबल होने लगा, दारू के दुकान पर भीड़ आने लगा। लोग तो बेवकूफ है, सरकार की कुछ मैनेजमेंट तो है, कैबिनेट तो है। अच्छा, सरकार यह भी कर सकती थी ना कि सरकार को हम लोग किस लिए चुने, ताकि सरकार हम लोग के बारे में अच्छा सोच सके, मैनेजमेंट बना सके, कुछ अच्छा डिसीजन ले सके सरकार। अच्छा, सरकार ये कर सकती थी कि नहीं, आप ये बोलो। सरकार ये कर सकती थी, जैसे आज जितने भी एसेंशियल सामान है, जितने भी जरूरी सामान है वो ऑनलाइन मिल रहे हैं, तो एक मैनेजमेंट बनाकर राज्य सरकार से एक बात कर कर यह भी सरकार कर सकती थी कि जितने भी लीकर है ना, हर एक राज्य में अलग अलग वेबसाइट बना दे रहे हैं, ठीक है, ऑनलाइन हर एक आदमी को अगर चाहिए तो उनको ऑनलाइन चीज मिलेगा। सरकार मैनेजमेंट बढ़ाई नहीं, लॉकडाउन खोल दी। और लॉकडाउन कब खुला? जब केस बढ़ रहा है। जब केस बढ़ रहा है तो चीज को समझिए भाई, बेड नहीं मिलेगा हॉस्पिटल में, बहुत बद से बदतर कंडीशन हो जाएगा। सब पॉलिटिक्स में करें। आज ही मेरा दोस्त जो है, एक भाई, अपने बच्चे का नाम कटवा दिया स्कूल से, बोला जिंदगी रहेगा तो मेरा बेटा बहुत आगे पढ़ लेगा, वैसे भी अनपढ़ गवार लोग नेता बन, विधायक बन जा रहे हैं, तो मेरा बेटा भी अगर नहीं पढ़ा तो कम से कम एमपी एमएलए तो बन ही जाएगा नेता, तो स्कूल नहीं जाएगा तो अपने बच्चों, सब कहने का मतलब है ना, आपकी परिवार की जिम्मेवारी आपके हाथ में है, आपको क्या करना है। सारा केस टेस्टिंग का है। कोई लोग बोल रहा है पश्चिम बंगाल में कम केस है, पश्चिम बंगाल में टेस्ट कितना हो रहा है? 2800 से 2900 टेस्ट हो रहा है प्रति मिलियन 10 लाख लोगों पर। उत्तर प्रदेश में कितना हो रहा है? 1500 से 1600 टेस्ट हो रहा है प्रति मिलियन, समझ रहे हैं? और 11 टाइप का बीमारी है, 11 का 11 टाइप का बीमारी हमारे भारत में आ चुका है। कोई लक्षण नहीं होने के बाद भी उसके अंदर कोरोना वायरस पाया जा रहा है। तो ये चीज आपको समझना है, आपको अपना केयर करना है, अपने बाल बच्चा का केयर करना है भाई। नॉर्मल एक चीज फॉलो करना ना, जो जो अभी मैं घर में कर रहा हूं, डेली सुबह में खाली पेट ना कुछ नहीं ना, अपने मम्मी पापा को या बाल बच्चा को ना दो तीन तुलसी का पत्ता डेली खिलाओ, डेली खिलाइए पर डे। बहुत जन बोलेंगे गिलोय, अश्वगंधा, अलग अलग चीज बताएंगे, मैं बोल रहा हूं सबके बस की बात नहीं है। कम से कम दो तीन तुलसी का पत्ता खाली पेट डेली खिलाइए। और अगर पैसा पॉकेट में है तभी जाकर ना, मौसमी बोलते हैं ना, संतरे वगैरह जो है घर में ले आकर अपने पेरेंट्स को दीजिए, बहुत फायदा करेगा भाई, बहुत फायदा करेगा। अपन आपकी सुरक्षा आपकी हाथ में, सरकार हाथ खड़ा कर दी है, सरकार से पूछो तो बोलती है लोन ले लो, हर बात पर लोन ले लो। कल ही मैं देख रहा था, एक मंत्री जी बैठे हुए थे, बोल रहे थे स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी बोला, stand up India, skill India, make in India, made up India, इन इन सब के तहत जो है युवा लोन ले सकते हैं। यार सबको लोन लेकर बिजनेस करना नहीं आता है। माँ पापा ने बीबीए एमबीए करवाया है, पैसा खर्चा किया है, सर उनको हाथ से काम दीजिए, रोजगार दीजिए। सबको लोन लेने के लिए बोलते हैं, कुछ भी बात हो लोन ले लीजिए, लोन ले लीजिए, फ्री में दे रहे हैं क्या सबको लोन? यानी अभी एक पैकेज अनाउंसमेंट हुआ, किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, सच्चाई बता रहे भाई, आपको आवाज उठाना पड़ेगा। अभी 20 लाख करोड़ का दिया गया पैकेज सरकार ने दे दी, यार 20 लाख करोड़ के अंदर ना 12 लाख करोड़ बैंक लोन, बैंक जो है वो लोन देगी, समझ रहे हैं? यानी लोन ले लो आप और मर जाओ। अब बोलेंगे सरकार तो भैया चावल दे रही है, वही बात है, आपको बस जिंदा रखना है। ये चीज समझिए, ज्यादा किसी की बुराई नहीं करूंगा, किसी पार्टी पॉलिटिक्स को बस इतना बोलूंगा ना, आपकी जिम्मेवारी आपका परिवार संभालिए। घर से बाहर कोई आता है, कोई भी व्यक्ति, आपका फर्ज क्या है, कोई सामने नहीं जाएगा बाल बच्चा, पहले वो नहाएगा, सैनिटाइज करेगा, सब कुछ करेगा, उसके बाद बाल बच्चा जाएगा उनके पास। ये आपकी जिम्मेवारी है। बाकी आप समझदार हैं, आपको क्या करना है। अगर लगता है देश में सब अच्छा है, बहुत अच्छा है, पॉलिटिक्स करेंगे, यूपी में कुछ नहीं हुआ, बंगाल में कुछ नहीं हुआ, यही सब करिए। मीडिया और नेता यही चाहते हैं आप यही सब करो। चलिए।